तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए एक Question Paper लाया हूं जो jkssb का प्रीवियस एग्ज़ाम हुआ है। तो देखते हैं कि jkssb ने इस एग्ज़ाम में कंप्यूटर से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चंस पूछे हैं। वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी जरूर करें। स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is an input device of a computer. आपको बताना है कि इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस है कंप्यूटर का। ऑप्शन है आपके पास प्रोजेक्टर, ये आउटपुट डिवाइस है, प्लॉटर, ये भी एक आउटपुट डिवाइस है, प्रिंटर, ये तो आप सभी को पता है कि आउटपुट डिवाइस है। और इसका जो सही आंसर रहेगा वो है part D, bar code scanner जो है ये एक इनपुट डिवाइस है कंप्यूटर के लिए। दोस्तों बार कोड स्कैनर को बार कोड रीडर भी कहते हैं। ये एक ऑप्टिकल डिवाइस है जिसमें ज़्यादातर तीन पार्ट्स लगे रहते हैं। जो मेन तीन पार्ट्स हैं जिनमें एक इल्यूमिनेशन सिस्टम है, दूसरा सेंसर और तीसरा डिकोडर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पर पूछा गया है, convert the below decimal value to its equivalent in binary. आपके पास एक डेसिमल वैल्यू यहाँ पर यानी 12 दिया गया है, आपको इसको बाइनरी में कन्वर्ट करना है। तो चार ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, one one zero zero, one one zero one, one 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 zero या फिर वन वन वन। तो आपको बताना है कि 12 जो है ये बाइनरी में इनमें से किसके बराबर है। तो इसका जो सही आंसर है वो है पार्ट ए, 12 बाइनरी में 1100 के बराबर होता है। दोस्तों यहाँ पर आप ये इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखें कि जब भी आपको कोई भी डेसिमल वैल्यू बाइनरी में कन्वर्ट करनी होती है तो आपको डेसिमल वैल्यू को बाइनरी की बेस, आपको पता होगा कि बाइनरी जो सिस्टम है उसकी बेस 2 है, तो इससे आपको डिवाइड करना होता है। दोस्तों यहाँ पर आप नज़र रखें कि हम किस तरह डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि कुछ इस तरह आपको 12 को 2 से डिवाइड करना होगा जब तक हमारा लास्ट में क्वेश्चन जो है वो 0 आ जाए। तो हम 2 से 12 को डिवाइड करेंगे तो टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व। तो आप देख रहे हैं कि एग्जैक्ट डिवीजन होता है और हमारा रिमाइंडर जो है यहाँ पर कुछ नहीं बचता। तो जब रिमाइंडर कुछ नहीं बचे तो यहाँ पर आप ज़ीरो लिखेंगे। उसके बाद ये जो सिक्स आता है इसको भी हमें टू से डिवाइड करना होगा, तो हम करेंगे टू थ्री आर सिक्स. तो आप देख रहे हैं अगेन हमारा जो डिवीजन है वो कंप्लीट होता है, हमारा रिमाइंडर कुछ नहीं बचता, तो हम लिखेंगे ज़ीरो। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पर थ्री हमारा बचा, तो थ्री को हम अगेन टू से डिवाइड करेंगे, टू वन आर टू. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं टू वन आर टू, तो एग्जैक्ट डिवाइड नहीं होता है, तो हमारा यहाँ पर रिमाइंडर जो है वो वन आ जाता है। और दोस्तों यहाँ पर अब इम्पोर्टेंट चीज़, तो दोस्तों जब आपका लास्ट में वन आ जाता है, ये याद रखें, जब आपका लास्ट में वन आ जाएगा डिवीजन में तो आप अपना डिवीजन यहाँ पर स्टॉप करोगे और उसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ से स्टार्ट करोगे लिखना ऐसे ऊपर की तरफ। तो ये जो आपके यहाँ पर ये रिमाइंडर्स आते हैं वो आप लिखोगे। तो स्टार्ट करोगे आप इस वन से, पहले आप ये वन लिखोगे, उसके बाद आप ये वाला डिजिट लिखोगे, उसके बाद आप ये वाला लिखोगे और उसके बाद आप ये वाला लिखोगे। तो इस तरह आप देख रहे हैं दोस्तों हमारा जो ट्वेल्व है वो बाइनरी में वन वन ज़ीरो ज़ीरो के बराबर आता है। दोस्तों इस पर मैं अलग से एक वीडियो भी बनाऊंगा जिसमें मैं और कुछ क्वेश्चंस लाऊंगा आपके लिए कि हम किस तरह डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, which among the following is not a feature of primary memory. आपको बताना है कि प्राइमरी मेमोरी का फीचर इनमें से कौन सा नहीं है। ऑप्शंस है it is accessed directly by the processor, तो ये तो फीचर है प्राइमरी मेमोरी का। It is the fastest memory available, primary memory fastest memory होती है कंप्यूटर की, ये भी सही है। It contents it is contents are lost once power is switch off, ये भी सही है कि प्राइमरी मेमोरी में जो भी कंटेंट यानी डेटा होता है अगर पावर शट ऑफ हो जाता है, कंप्यूटर शट ऑफ हो जाता है तो सारा डेटा जो है वो लॉस हो जाता है, ये सही है। It is non volatile, primary memory non volatile होती है, तो ये प्राइमरी मेमोरी का फीचर नहीं है, क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि प्राइमरी मेमोरी जो है ये वोलेटाइल होती है। वोलेटाइल मीन्स जिसमें डेटा लॉस्ट होता है। दोस्तों यहाँ पर आप ये भी याद रखें कि प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी या फिर इंटरनल मेमोरी भी कहा जाता है। प्राइमरी मेमोरी में एक तो रैम आता है और दूसरा इसमें रोम आता है। रैम जो होता है ये वोलेटाइल इन नेचर होता है, यानी जो भी इसमें डेटा रहता है वो एक बार पावर ऑफ होने पर सारा डिलीट हो जाता है। लेकिन जो रोम है, रोम नॉन वोलेटाइल होता है, यानी इसमें जो डेटा होता है वो पावर स्विच ऑफ होने के बाद भी इसी में रहता है, वो इरेज यानी डिलीट नहीं होता। रैम की फुल फॉर्म है रैंडम एक्सेस मेमोरी और रोम की फुल फॉर्म है read only memory. Next question है, a spurious computer program that replicates itself at a swift pace is called. आपको बताना है उस कंप्यूटर प्रोग्राम का नाम जो बहुत तेजी से खुद को रिप्लिकेट करता है। ये कंप्यूटर वायरस से लिया गया क्वेश्चन है। कंप्यूटर वायरसेस पे हमने दो तीन वीडियोस बनाई हैं जिसमें हमने मुख्तलिफ कंप्यूटर वायरसेस के बारे में डिटेल्ड बात की है। तो आपको बताना है बहुत तेज़ी से खुद को रिप्लिकेट करने वाला प्रोग्राम इनमें से कौन सा है। ऑप्शंस हैं Trojan horse, बॉम्ब्स, वर्म्स या फिर क्रैक्स। तो इसका जो सही आंसर है, जो बहुत तेज़ी से खुद को रिप्लिकेट करता है कंप्यूटर प्रोग्राम, उसको वर्म्स कहते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप वर्म्स के बारे में ये याद रखें कि ये एक स्टैंड अलोन सॉफ्टवेयर या कंप्यूटर वायरस है जिसको किसी दूसरे सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं पड़ती कंप्यूटर में, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फैलने के लिए। ये खुद ही खुद को एक तो रिप्लिकेट करता है और दूसरे कंप्यूटर में खुद को ट्रांसफ़र करता है। इसको कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती कि ये दूसरे सॉफ्टवेयर के साथ अटैच हो जाए और फिर दूसरे कंप्यूटर में आ जाए। ये स्टैंड अलोन सॉफ्टवेयर है या कंप्यूटर वायरस है जो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में खुद ही चला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, what is the full form of VPN with respect to the networking. आपको बताना है नेटवर्किंग में वीपीएन की फुल फॉर्म क्या है। जो भी जम्मू कश्मीर के रहने वाले होंगे उनको तो वीपीएन के बारे में बहुत कुछ पता होगा, क्योंकि एक दौर ऐसा था कि जब जम्मू कश्मीर में कुछ साइट्स को बैन किया गया था तब जे एंड के में जितने भी लोग हैं वो अक्सर वीपीएन का इस्तेमाल करते थे। तो ये क्वेश्चन उनके लिए बहुत ही आसान है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है इसकी वीपीएन की जो फुल फॉर्म है वो है वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क। लेकिन दोस्तों मैं थोड़ा सा हट के आपसे यहाँ पर एक बात पूछना चाहूँगा कि जब जम्मू कश्मीर में बहुत सारी साइट्स को बैन किया था तो जम्मू कश्मीर में जैसे मैंने कहा कि लोग वीपीएन का बहुत इस्तेमाल करते थे, तो उस टाइम आपका फेवरेट वीपीएन कौन सा था, उसका नाम आप ज़रूर लिखें नीचे कमेंट सेक्शन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, SSD is a new generation of storage device used in computers, what does SSD stand for. आपको बताना है एसएसडी की फुल फॉर्म क्या है। ये एक स्टोरेज डिवाइस है जो कंप्यूटर में इस्तेमाल की जाती है। ऑप्शन है आपके पास solid state drive, storage state drive, solid storage drive या फिर सिंपल स्टोरेज ड्राइव। तो दोस्तों याद रखें कि एसएसडी की फुल फॉर्म है सॉलिड स्टेट ड्राइव। दोस्तों यहाँ पर आप ये भी याद रखें कि 1991 में सैनडिस्क ने पहली एसएसडी यानी सॉलिड स्टेट ड्राइव लाई थी, जिसकी जो स्टोरेज थी वो सिर्फ 20 एमबी की थी। दोस्तों यहाँ पर आप ये भी याद रखें कि एसएसडी सिलिकॉन चिप्स की बनी हुई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a program or piece of code that is loaded onto your computer without your knowledge and runs against your wish is called. आपको पता है उस कंप्यूटर प्रोग्राम का नाम या कोड का नाम जो आपकी नॉलेज के बगैर, आपकी इजाज़त के बगैर ही आपके कंप्यूटर में रन करता है, चलता है। ऑप्शन है आपके पास सॉफ्टवेयर, एंटीवायरस, हार्डवेयर या फिर कंप्यूटर वायरस। तो ये तो सभी को पता होगा कि वो प्रोग्राम जो हमारी परमिशन के बगैर, हमारे नॉलेज के बगैर ही हमारे कंप्यूटर में रन करता है, उसको कंप्यूटर वायरस या सिंपली वायरस कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पर आप ये भी याद रखें कि सॉफ्टवेयर कहा जाता है उन इंस्ट्रक्शंस को जो कंप्यूटर को प्रोवाइड किए जाते हैं कोई भी टास्क करने के लिए। इसी तरह एंटीवायरस वो प्रोग्राम है जो आपको वायरस अटैक से बचाता है। हार्डवेयर कोई भी पार्ट होता है कंप्यूटर का जिसकी फिजिकल शेप हो, जो आप देख सकते हैं या जिसको आप छू वगैरह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया था, what does W W W stand for, आपको बताना है डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म क्या है। तो ये तो तकरीबन तकरीबन सभी को पता होगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। तो डब्ल्यू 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 की फुल फॉर्म है वर्ल्ड वाइड वेब। दोस्तों यहाँ पर आप ये भी याद रखें कि डब्ल्यू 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 को इन्वेंट किया था टिम बर्नर्स ली, जो कि एक ब्रिटिश साइंटिस्ट थे, उन्होंने इसको इन्वेंट किया था 1989 में। Next question, which one of the following software is is an email client. आपको पता है इनमें से कौन सा ईमेल क्लाइंट है। तो ऑप्शन है आपके पास माइक्रोसॉफ्ट इंटरनेट एक्सप्लोरर, दोस्तों ये एक वेब ब्राउजर है। विंडोज 98 ये ऑपरेटिंग सिस्टम है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट ये एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर या सिंपली प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर है। और अब बचता है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक, तो ये क्या है, ये एक ईमेल क्लाइंट सॉफ्टवेयर है। दोस्तों यहाँ पर आप ये याद रखें कि ईमेल क्लाइंट सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होता है जो आपको ईमेल सेंड करने और रिसीव करने में या फिर ईमेल को मैनेज करने में आपकी हेल्प करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, laser printing is an electrostatic digital printing process, what is the unit of printing speed in laser printer. आपको बताना है लेजर प्रिंटर में हम प्रिंटिंग स्पीड इनमें से किस यूनिट से मेजर करते हैं। लेजर प्रिंटर के बारे में अक्सर एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो बताना है कि लेजर प्रिंटर की प्रिंटिंग स्पीड किस यूनिट से मेजर की जाती है। ऑप्शन है आपके पास digits per second, digits per line, lines per page या फिर पेजेस पर मिनट। तो सही आंसर इसका बनता है part D, pages per minute, या इसको शॉर्ट फॉर्म में पीपीएम भी कहा जाता है।
दोस्तों याद रखें कि लेज़र प्रिंटर में इंक कार्ट्रिजेस का इस्तेमाल नहीं होता है, बल्कि लेज़र प्रिंटर में टोनर कार्ट्रिजेस का इस्तेमाल होता है, जो कि एक ड्राई पाउडर जैसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is a shortcut key to start a slide show from the beginning in MS PowerPoint. तो एम एस पावर पॉइंट में अगर आपको स्लाइड शो स्टार्ट से स्टार्ट करना है तो उसके लिए कौन सी शॉर्टकट की है? दोस्तों मैंने शॉर्टकट की इस पर पूरी एक कंप्लीट वीडियो बनाई है, आप वो ज़रूर चेक करना, वीडियो लिस्ट में आपको वीडियो मिलेगी। तो याद रखिए दोस्तों कि पावर पॉइंट में स्लाइड शो को स्टार्ट करने के लिए आपको दबाना पड़ेगा F5। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does HTTP stand for? आपको बताना है एचटीटीपी की फुल फॉर्म क्या है। बहुत ही आसान सा है, hyper text twisted pair, hyper text transfer protocol, hyperlink transfer placard या फिर हाइपरलिंक ट्रांसफर प्रोटोकॉल। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो है part B, hyper text transfer protocol जो है वो एचटीटीपी की फुल फॉर्म है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपसे ये क्वेश्चन पूछना चाहूँगा, नीचे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएंगे कि एचटीटीपी का कंसेप्ट किसने दिया था। दोस्तों ये थे कुछ कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन जो jkssb ने प्रीवियस एग्जाम में पूछे हैं। इसके बाद मैं इसी पेपर की एक और वीडियो लाऊंगा कि कौन कौन से क्वेश्चंस और पूछे गए थे इस पेपर में। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो को करता हूँ एंड। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर आप डेली वीडियोस अपडेट्स नोटिफिकेशन पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।